गुड मॉर्निंग बच्चों, glow of physics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है या जिस पे वीडियो बनने वाली है वो है संपर्क में रखे दो, संपर्क में रखे दो पतले लेंसों की तुल्य फोकस दूरी, equivalent focal length of two thin lenses in contact. तो प्यारे बच्चों, ये भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और ये जो है आपको बोर्ड की परीक्षा में पूछा जाता है। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट अगर मैं कहूँ तो ज़्यादा अतिशयोक्ति नहीं होगी इसमें, और ये निश्चित तौर पे जो है आपको बोर्ड की परीक्षा में पूछा जाता है, इसका डेरिवेशन पूछा जाता है बच्चों। तो प्यारे बच्चों, लिए चलते हैं आपको अब जो है हमने दो पतले संपर्क में रखे दो पतले लेंसों की तुल्य फोकस दूरी ज्ञात करनी है बच्चों। तो बच्चों यहाँ पर जो है एल वन एल टू दो उत्तल लेंस है, यहाँ पर एल वन जो है ये भी उत्तल है, ठीक है बच्चों, एल टू जो है ये भी उत्तल लेंस है, ठीक है बच्चों। इन दोनों लेंसों को हमने संपर्क में रखा है, ये दोनों वायु में है बच्चों। तो प्यारे बच्चों, इनका मुख्य अक्ष एक ही है बच्चों, ठीक है, ये मुख्य अक्ष इनका एक ही है, हमने संपर्क में इनको रखा है बच्चों। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर हो क्या रहा है, थोड़ा आप ध्यान देंगे बच्चों। हम क्या करेंगे बच्चों, एल वन एल टू जब दो लेंस हैं, जब एल वन लेंस को कंसिडर करेंगे तो उस समय एल टू लेंस को नहीं देखेंगे, ठीक है बच्चों। तो हम एल वन लेंस के सामने एक वस्तु, एक वस्तु जो है बच्चों वो रखते हैं, तो इसका जो है प्रतिबिंब, ठीक है बच्चों, कहाँ पर बनता है, आई डैश पे बनता है। इस एल वन लेंस के द्वारा ओ वस्तु का जो प्रतिबिंब है वो कहाँ बनता है, आई डैश पे बनता है। इस पहले लेंस से वस्तु की दूरी क्या है बच्चों, यू, और इसी लेंस से, ये देखिए बच्चों, इसी लेंस से प्रतिबिंब की दूरी कितनी है बच्चों, वी डैश, ठीक है बच्चों। ये आपको लिखना है बच्चों, मैं आपको इसको लिख नहीं रहा हूं बच्चों। अब दूसरे लेंस के लिए, जब दूसरे लेंस को लेंगे तो ये समझेंगे कि आपका पहला लेंस नहीं है बच्चों, ठीक है बच्चों। तो दूसरे लेंस के लिए ये आई डैश अब क्या करेगी, वस्तु का काम करेगी, और इसका अंतिम प्रतिबिंब जो है, जो वास्तविक प्रतिबिंब है, वो कहां पर बनेगा, आई डैश पर बनेगा। दूसरे पृष्ठ के लिए आई डैश क्या है बच्चों, दूसरे पृष्ठ के लिए आई डैश किसका काम करेगा? वस्तु का काम करेगा। किस पृष्ठ के लिए बच्चों? किस पृष्ठ के लिए बच्चों? किस पृष्ठ के लिए बच्चों बताओ? दूसरे पृष्ठ के लिए, दूसरे लेंस के लिए बच्चों, दूसरे लेंस के लिए आई डैश वस्तु का काम करेगा और उसका जो अंतिम प्रतिबिंब है वो आई पर बनेगा। अब बच्चों हमने पहले लेंस से तो वस्तु की दूरी यू हो गई, प्रतिबिंब की दूरी भी डैश होगी। अब दूसरे लेंस के लिए वस्तु की दूरी भी डैश हो जाएगी, क्योंकि हम इस लेंस को नहीं मानेंगे तो ये ये दूरी कितनी हो जाएगी बच्चों? भी डैश। और प्रतिबिंब की दूरी कितनी हो जाएगी बच्चों? भी हो जाएगी बच्चों। तो प्यारे बच्चों बहुत सा सिंपल सा डेरिवेशन है, आप ध्यान देंगे तो बच्चों लेंस के सूत्र से, ठीक है बच्चों। अब हमारे पास आता है लेंस का जो फोकस दूरी का सूत्र है, लेंस की फोकस दूरी का सूत्र, लेंस की फोकस दूरी का सूत्र जो हमने बताया था, फोकस दूरी का सूत्र, लेंस की फोकस दूरी का सूत्र होता है वन अपॉन एफ बराबर one upon V minus one upon U. U वस्तु की दूरी और भी प्रतिबिंब की दूरी है, एफ उसकी फोकस दूरी है। ठीक है बच्चों, मान लीजिए जो पहला लेंस है उसकी फोकस दूरी एफ वन है, जो दूसरा है उसकी फोकस दूरी एफ टू है। तो पहले लेंस के लिए क्या हो जाएगा बच्चों? ठीक है बच्चों, अब पहले लेंस के लिए ये देखो बच्चों, ये तो फॉर्मूला है, ये तो क्या है बच्चों, ये तो फॉर्मूला है। अब पहले लेंस के लिए क्या हो जाएगा बच्चों, देखिए अब तो आपने लेंस तो देख ही दिया बच्चों, तो पहले लेंस के लिए, पहले लेंस के लिए, लेंस के लिए, पहले लेंस के लिए बताओ बच्चों कितना हो जाएगा बच्चों, बताओ बच्चों कितना हो जाएगा। एफ की जगह पे क्या हो जाएगा, एफ वन हो जाएगा। और यहाँ पर प्रतिबिंब कितनी दूरी पर बन रहा है बच्चों, भी डैश पे बनना है, वन अपॉन भी डैश। वस्तु कितनी दूरी पर रखी है बच्चों, यू दूरी पर रखी है। ठीक है ना बच्चों, तो ये हो जाएगा बच्चों इक्वेशन नंबर वन। ठीक है बच्चों, अब दूसरे लेंस के लिए, दूसरे लेंस के लिए, लेंस के लिए, ठीक है बच्चों, दूसरे लेंस के लिए क्या हो जाएगा बच्चों बताओ। ये देखिए बच्चों मैंने ऊपर कर दिया आप, ठीक है बच्चों। दूसरे लेंस की फोकस दूरी कितनी है, एफ टू, तो वन अपॉन एफ टू हो जाएगा। प्रतिबिंब कितने दूरी पर बन रहा है बच्चों, वी पर बन रहा है बच्चों। और वस्तु कितनी दूरी पर है बच्चों, वी डैश, ठीक है बच्चों। वस्तु कितनी दूरी पर, ये देखो ये कितनी दूरी पर है इससे, वी डैश पर है ना, है ना बच्चों, वन अपॉन वी डैश, ठीक है। इक्वेशन नंबर टू। अब हम क्या करेंगे बच्चों, इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू को जोड़ देंगे बच्चों। ये लेंस मैंने अब ऊपर कर दिया है बच्चों, ठीक है बच्चों। समीकरण एक, समीकरण एक तथा समीकरण दो को, दो को जोड़ने पर, जोड़ने पर जोड़ो बच्चों। समीकरण एक आपको दिखाई दे रहा है बच्चों, ये है समीकरण एक। समीकरण दो आपको दिखाई दे रहा है बच्चों, ये है समीकरण दो बच्चों। तो प्यारे बच्चों जोड़ो, जोड़ो बच्चों, कितना हो जाएगा, one upon F one, one upon F one plus one upon F two, ये बायां पक्ष है, दायां पक्ष कितना है बच्चों, one upon V dash minus one upon U, U plus one upon V minus one upon V dash, ठीक है ना बच्चों। तो वन अपॉन वी डैश, ये देखिए बच्चों थोड़ा ऊपर करता हूँ, वन अपॉन वी डैश और वन अपॉन वी डैश कट गया बच्चों। तो one upon F one plus, थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ बच्चों, one upon F one plus one upon F two बराबर कितना आ गया बच्चों, one upon V minus one upon U, one upon V minus one upon U. मान लीजिए ये इक्वेशन नंबर थ्री है। अब हम क्या करेंगे बच्चों, यदि यू दूरी पर, ठीक है बच्चों, अब क्या होगा बच्चों, इधर देखिए, इन दोनों लेंसों की जगह पर मान लीजिए एक ही लेंस होता है, इन दोनों की जगह पर एक ही लेंस होता है, और यू दूरी पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ पर बनाता है, भी दूरी पर बनाता है, और उसकी फोकस दूरी हो जाती है कैपिटल एफ। ठीक है बच्चों, माना जो है बच्चों, अब हमको यहाँ पर संयुक्त लेंस देखना पड़ेगा बच्चों। ठीक है बच्चों, माना, माना संयुक्त लेंस, संयुक्त लेंस द्वारा यू दूरी, यू दूरी पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब भी दूरी पर बनता, दूरी पर बनता, जिसकी फोकस दूरी एफ होती, जिसकी फोकस दूरी, फोकस दूरी कैपिटल एफ होती, कैपिटल एफ होती। तो बच्चों, तो क्या होता बच्चों, ये देखिए बच्चों, लेंस का सूत्र क्या है, वन अपॉन एफ बराबर one upon V minus one upon U. तो ये कितना हो जाता कैपिटल एफ। यू दूरी पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब भी दूरी पर बनना है तो उसकी फोकस दूरी स्मॉल एफ है। तो मैंने दोनों लेंसों की जगह पर क्या रख दिया बच्चों, एक लेंस हो जाता उनका, ठीक है। तो कितना हो जाएगा बच्चों, वन अपॉन एफ बराबर one upon V minus one upon U. तो इक्वेशन नंबर तीन और इक्वेशन नंबर चार के देखिए बच्चों, बाएं बाएं दाएं दाएं पक्ष इसके देखिए बच्चों, इसका भी दायां पक्ष वही है one upon V minus one upon U, तो इसका भी दायां पक्ष क्या है बच्चों, वही है। तो बायां पक्ष क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा बच्चों। तो बायां पक्ष आ गया आपको, बायां पक्ष क्या हो जाएगा बच्चों, वन अपॉन एफ बराबर one upon F one plus one upon F two, ठीक है बच्चों। तो मैं यहाँ पर इसको लिख देता हूँ बच्चों, ठीक है बच्चों। ये देखिए बच्चों, मैं यहाँ पे इसको लिख रहा हूँ। तो संयुक्त फोकस दूरी कितनी आएगी, वन अपॉन एफ बराबर one upon F one plus one upon F two. F one F two जो है क्या है बच्चों, क्या है बच्चों, पहले और दूसरे लेंस की फोकस दूरी है बच्चों। अब यहाँ पर क्या है, क्या है, एफ वन एफ टू दोनों क्या है बच्चों, उत्तल है। तो उत्तल क्या होगा बच्चों, दोनों उत्तल हैं तो एफ वन भी क्या होगा बच्चों, धनात्मक होगा, एफ टू भी क्या होगा बच्चों, धनात्मक होगा। तो ये एफ भी क्या आएगा बच्चों, धन आएगा, ठीक है बच्चों। अर्थात अगर दोनों उत्तल हैं, यहां पर क्या है बच्चों, पहली कंडीशन क्या है, दोनों, दोनों उत्तल, अगर दोनों उत्तल हों, यदि दोनों उत्तल हों तो संयुक्त, संयुक्त लेंस भी क्या आएगा, संयुक्त लेंस भी उत्तल होगा, ठीक है बच्चों। ये देखो, ये समीकरण ये देखना है बच्चों, दोनों क्या है, प्लस है। अब देखिए बच्चों, यदि दोनों अवतल है, दोनों अवतल है तब क्या होगा, दोनों अवतल हों, अवतल हों। तो बच्चों बताओ, मैं यहां पर बता देता हूं, एफ वन भी क्या होगा बच्चों, ऋणात्मक, एफ टू भी क्या होगा, ऋणात्मक। जब ये भी ऋणात्मक होगा, ये भी ऋणात्मक होगा, तो ये पूरा क्या आएगा बच्चों, ऋण आएगा। तो उस स्थिति में ये एफ भी क्या आएगा, ऋणात्मक। ठीक है बच्चों, जब दोनों अवतल होंगे तो संयुक्त फोक, संयुक्त लेंस होंगे, संयुक्त लेंस भी अवतल होगा, अवतल होगा। ठीक है बच्चों, अब एक कंडीशन और आती है बच्चों, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण कंडीशन है बच्चों। ठीक है बच्चों, बताइए बच्चों तीसरी कंडीशन क्या हो सकती है। तीसरी कंडीशन हो सकती है बच्चों, एक उत्तल, एक उत्तल तथा एक अवतल। ठीक है बच्चों, एक उत्तल है और एक क्या है, अवतल है बच्चों। माना उत्तल की फोकस दूरी अब क्या हो जाएगा, जो एफ वन है ये उत्तल की है मान लीजिए, ठीक है बच्चों, तो ये प्लस होगी। ठीक है बच्चों, और एफ टू क्या होगा, ये क्या होगा बच्चों, ऋणात्मक होगा। ये किसकी है, ये अवतल लेंस की है। ठीक है बच्चों, एफ वन किसकी, उत्तल की, एफ टू किसकी, अवतल की बच्चों। तो प्यारे बच्चों अब, अब निकालो, तो ये देखो बच्चों, तो वन अपॉन एफ क्या हो जाएगा, वन अपॉन एफ क्या हो जाएगा बच्चों, एक बटे एफ वन माइनस एक बटे एफ टू होगा कि नहीं होगा बच्चों, क्योंकि एफ टू हमने अवतल मान रखा है। दोनों का एलसीएम क्या आ जाएगा बच्चों, F one F two. F one का भाग देंगे, एफ वन कट जाएगा, यहाँ जाएगा F two minus F one. ठीक है बच्चों, अब हम संयुक्त फोकस दूरी निकाल दें, उल्टा कर दो बच्चों, वन अपॉन एफ की वैल्यू इतना है तो एफ की वैल्यू क्या हो जाएगी बच्चों, एफ की वैल्यू क्या हो जाएगी, एफ वन एफ टू बटे F two minus F one. ठीक है बच्चों, ये आ गया ना बच्चों, ये देखिए ये आ गया ना बच्चों। हाँ, अब देखिए बच्चों, अब कंडीशन, अब कंडीशन क्या होगी, कौन बड़ा होगा और कौन छोटा होगा और संयुक्त लेंस कैसे व्यवहार करेगा। ए कंडीशन ए, यदि एफ वन, ये जो एफ वन उत्तल लेंस मान रखा ना, उत्तल लेंस, ये देखो उत्तल, यदि एफ वन बड़ा है एफ टू से, अर्थात उत्तल लेंस की फोकस दूरी अवतल लेंस से ज्यादा है बच्चों, तो बच्चों F two minus F one क्या आएगा। ये देखो बच्चों, अगर ये, ये देखो बच्चों, मैं यहां पर एग्जांपल दे दूं बच्चों, मान लीजिए बच्चों ये छह है, और ये चार है तो क्या आएगा बच्चों? ऋण दो आएगा ना, आएगा नहीं आएगा? अगर एफ वन बड़ा होगा एफ टू से तो ऋणात्मक आएगा, तो ये क्या है बच्चों? ऋणात्मक आएगा। ठीक है बच्चों, तो उस F two minus F one ऋणात्मक आएगा, तो उस स्थिति में एफ क्या आएगा बच्चों? ये ऋणात्मक। तो संयुक्त लेंस किसकी तरह व्यवहार करेगा बच्चों? जो संयुक्त लेंस बना बच्चों वो अवतल की भांति, अवतल लेंस की भांति व्यवहार करेगा बच्चों। ठीक है बच्चों, संयुक्त लेंस अवतल लेंस की भांति व्यवहार करेगा बच्चों। अब दूसरी कंडीशन क्या है बच्चों? तीन कंडीशन बतानी है। एफ वन बड़ा हो गया, सॉरी बच्चों, एफ वन छोटा हो गया एफ टू से, छोटा का आता तो ना बच्चों आपको आता है ना, ये देखो ये छोटा का चिन्ह है। तो बच्चों यहाँ पर जो बच्चों F two minus F one क्या आएगा? अब ये बड़ा आ गया है, ये छः हो गया मान लीजिए, ये चार हो गया, तो ये धन दो आएगा। उस स्थिति में इसका मान क्या आएगा बच्चों? प्लस आएगा। तो जब ये प्लस आएगा बच्चों तो जो संयुक्त, जो, अ, संयुक्त फोकस दूरी है, ये देखिए जो संयुक्त फोकस दूरी है वो क्या आएगा? प्लस। ठीक है बच्चों, यदि जो है एफ वन छोटा हो जाता है, उत्तल लेंस की फोकस दूरी कम हो जाती है, तो संयुक्त लेंस की जो फोकस दूरी धन आ रही है, अर्थात वो क्या बन जा, बन जा रहा है बच्चों? उत्तल बन जा रहा है, संयुक्त लेंस उत्तल बन जा रहा है बच्चों। अब लास्ट कंडीशन क्या है बच्चों? यदि दोनों बराबर हो जाएं, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट कंडीशन है बच्चों। यदि एफ वन और एफ टू बराबर हो जाते हैं तो क्या हो जाएगा बच्चों? F one minus F two कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा बच्चों। अरे बच्चों जब ये और ये बराबर हो गए तो पाँच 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 ऋण पाँच जीरो बच्चों। उस स्थिति में बच्चों जब ये जीरो हो जाएगा, ये देखो ये जीरो हो गया तो किसी राशि के बटे में जीरो, ये देखो एफ कितना हो जाएगा बच्चों, यहाँ देखिए जब ये जीरो हो जाएगा, किसी भी राशि के बटे जब जीरो होता है तो वो अनंत हो जाता है बच्चों। ये, ये देखो बच्चों फोकस दूरी अनंत हो गई। अब वो समतल प्लेट की भांति व्यवहार करेगा बच्चों, अब वो, वो लेंस नहीं रह जाएगा अनंत। ये देखो बच्चों फोकस दूरी अनंत होगी, अब वो किसके समान व्यवहार करेगा बच्चों? समतल प्लेट की भांति, समतल प्लेट की भांति, प्लेट की भांति। ठीक है बच्चों, तो मैंने आपको तीनों कंडीशन को बता दी बच्चों। ठीक है बच्चों, यदि उत्तल और अवतल दोनों की क्या हो रही है, फोकस दूरी बराबर हो रही है, तो यहाँ पर ये दोनों बराबर हो जाएंगे तो ये जीरो हो जाएगा, और जीरो किसी के बटे में होगा तो ये एफ क्या हो जाएगा, अनंत हो जाएगा। और जब एफ, एफ अनंत हो जाएगा तो ये समतल प्लेट की भांति क्या करेगा बच्चों, व्यवहार करेगा बच्चों। तो प्यारे बच्चों, आप चैनल पर बने हुए हैं तो आप चैनल को क्या कर दें बच्चों, सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि जो है बच्चों glow of physics के द्वारा समय समय पर जो है आपको उपयोगी वीडियो मिल रही है बच्चों। और निरंतर हमारा प्रयास यही रहेगा कि आपको उपयोगी वीडियो मिलती रहें। और लगभग लगभग जो है बच्चों कक्षा बारह भौतिक विज्ञान का जो है लगभग लगभग कोर्स कंप्लीट होने वाला है और एक जो है महत्वपूर्ण Physics का पैकेज glow of physics ने आपको दिया है बच्चों। तो पुनः बच्चों चैनल पर बने रहने के लिए पुनः आपका बहुत बहुत आभार और बहुत बहुत धन्यवाद।